यहां पर सबसे पहले और इंपॉर्टेंट सुकन्या समृद्धि योजना की तरफ। है क्या सुकन्या समृद्धि योजना, वो मैं बता देता हूं। एक बच्ची, इसका जन्म हुआ, ओके, तो सरकार ने बोला कि इसके जन्म से 10 वर्ष तक, टिल 10 ईयर, इनके नाम से एक अकाउंट ओपन होगा, उसका नाम है सुकन्या समृद्धि अकाउंट। इस अकाउंट में आप एक सर्टेन अमाउंट डिपॉजिट करेंगे और टिल 21 ईयर्स तक आपको इस, मतलब इस अकाउंट में, मतलब कहने का यह है कि एक बच्ची है जिसकी उम्र अगर 10 साल तक है, वो इसके अकाउंट, इस अकाउंट के लिए एलिजिबल बनती है। एक सेकंड मेरा साउंड चेक कर लूं। हेलो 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 हेलो, सारी चीजें ठीक है यार, ओके, हेलो हेलो हेलो। <clears throat> और इस योजना के तहत बोला क्या गया है, आपको एक मैक्सिमम जो अमाउंट है एक साल में वो 1.5 लाख रुपए है और जो मिनिमम अमाउंट इट इज 250 रुपीज। आप लोग इस बीच भी पैसे जमा कर सकते हैं, ओके। और होगा क्या कि आप जो पैसे जमा करेंगे ये 15 इयर्स तक तो आप डिपॉजिट करेंगे और 21 इयर्स के बाद आपको एग्जैक्ट अमाउंट मिल जाएगा, जो आपका टोटल अमाउंट डिपॉजिट रहेगा वो मिल जाएगा। सर फायदा क्या है? फायदा यह है कि आप लोग अगर बैंक में सेविंग अकाउंट ओपन कराते 3% इंटरेस्ट मिल रहा है, एफडी भी कराते 5.8% इंटरेस्ट मिल रहा है, यहां पर आपको अराउंड 7.4% इंटरेस्ट मिलेगा पर एनम। पर एनम 7.4%, 7.4% इंटरेस्ट मिलेगा। शायद इससे ज्यादा इंटरेस्ट मुझे नहीं लगता कि कहीं इस तरीके की स्कीम में कहीं मिल रही है। तो जरूरी है इस योजना को समझना और आपका कोई परिचित दोस्त मित्र जहां पर किसी बिटिया का जन्म हुआ है तो डेफिनेटली उनको इस अकाउंट के लिए रिकमेंड कीजिएगा, ओके। टैक्स में डिडक्शन भी मिलती है इसमें। The scheme was launched by Prime Minister Narendra Modi on 22 January. इसका पढ़ाने का रीजन ये भी है क्योंकि 22 जनवरी को इसका अभी एनिवर्सरी भी रही थी। इस योजना को 22 जनवरी 2015 को हरियाणा के पानीपत से लॉन्च किया गया था as a part of the Beti Bachao Beti Padhao campaign. The account can be opened in the name of the girl child. Girl child के नेम से अकाउंट ओपन किया जा सकता है, ओके। कब तक? जब तक उनकी उम्र 10 साल नहीं हो रही। Only one account can be open in the name of girl child. अगर किसी के घर में एक बेटी पैदा हुई तो वो अकाउंट ओपन हो सकता है, फिर दोबारा एक बेटी पैदा हुई तो क्या फिर भी अकाउंट ओपन हो सकता है? तो आंसर बनता है यस, दो के लिए ये। अच्छा, दूसरी बार में अगर ट्विंस पैदा होती हैं तब क्या केस है? तो फिर बोथ एलिजिबल बन जाएंगी। तो यहां पर तीनों के नाम से अकाउंट ओपन करा सकते हैं। तो बेसिकली दो है, अगर दूसरे केस में अगर ट्विंस होती हैं तो फिर दोनों एलिजिबल रहेंगी। अब आप सोच रहे हैं सर पहले केस में ट्विंस हो जाए तो दो तो मैक्सिमम है ये, तो पहले केस में दोनों के नाम से अकाउंट ओपन करा सकते हैं। Account can be open in post office, branches of authorised bank. Birth certificate of girl child in whose name the account is open must be submitted. तो दोस्त यहां पर आपको याद रखना है कि यहां पर बर्थ सर्टिफिकेट मैंडेटरी है, ठीक है, it is must, birth certificate होना चाहिए।
ठीक है, बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए, बिना बर्थ सर्टिफिकेट के काम नहीं चलेगा। Birth certificate of girl child in whose name the account is open must, ये मैंडेटरी अनिवार्य है। Account can be opened with minimum of rupees 250, कम से कम 250 रुपए से अकाउंट ओपन हो सकता है। और maximum 1,50,000 can be deposited in a financial year, एक साल में मैक्सिमम 1.5 लाख रुपए तक जमा कर सकते हैं। The account can be transferred anywhere in India from post office to another post office, from one bank to another bank. इसमें तीन चीज आपको याद रखनी है। सबसे पहले देखो, एक सारी बता देता हूं, 10 इयर्स मैक्सिमम एज दी गई है। अकाउंट में जो मनी डिपॉजिट होगी वो 15 इयर्स तक होगी अकाउंट ओपन होने से, 15 इयर्स। और अकाउंट जो मैच्योर्ड होगा, मतलब आप जो इसमें से पैसा जमा हो रहा है वो निकाल सकते हैं, वो 21 इयर्स के बाद निकाल सकते हैं अकाउंट ओपन होने के, ना कि बच्चे की उम्र होने के। अकाउंट ओपन होने के कब तक डिपॉजिट करना, 15 साल तक, और अकाउंट होने के 21 साल बाद इसमें से आप पैसा पूरा विड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन इस बीच जब बच्ची की उम्र एज 18 साल होती है तो आप उसकी पढ़ाई के लिए, स्टडी के लिए 50% इसमें से विड्रॉ कर सकते हैं। The account allow 50% withdrawal at the age of 18 for higher education purpose. The account reaches maturity after time period of 21 years from the date of opening it. Clear है दोस्त? सिंपल है यार दोस्ती, लेकिन यहां से क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, 10 ईयर समझ में नहीं आया। अरे विदित यार, फॉर एग्जाम्पल तेरे यहां मेरे यहां एक बच्ची का जन्म होता है, तो उनका जन्म होगा वो 1 साल की, 2 साल की, 3 साल की, 4 साल की, 5 साल की होंगी। तो 10 साल की जब तक नहीं हो रही तब तक 10 साल मैक्सिमम एज बोली है, तब तक आप अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। उससे ज्यादा उम्र की जो बच्ची होंगी उनके लिए अकाउंट ये वाली स्कीम नहीं है। 50% for the higher education purpose. Exactly यार, मैंने लोग बोला ना स्टडी के लिए, स्टडी के लिए 21 साल में मैच्योर्ड होगा, 15 साल तक जमा करा आपने पैसा, लेकिन अब वो पैसा अब 6 साल और लॉक रहेगा, लेकिन आपको इस पूरे टाइम में 21 साल तक 7.4% या जो भी इंटरेस्ट रेट चल रहा पड़ेगा, 8%, 9%, 7%, जो भी ब्याज दर चल रही होगी वो मिलेगी वहां पर। वर्तिका तब तक Current Affairs रिवाइज कर लो क्वेश्चन बैंक से। क्लियर है? जनवरी के लास्ट वीक का एमसीक्यू कब कराओ? कल करा दूंगा। सर 10 साल हो चुके हैं, 6 महीने पहले 10 साल हो गए, कंप्लीट तो नहीं। ठीक है, तो ये याद रखना।